प्रविवार को करीब 7 बजे उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में एक हमला होता है हमला उस मंदिर में होता है जिसके महन उत्तर प्रदेश के CM योगी आदितिनाथ है हमले का आरोपी मुर्तजाब बासी नाम का एक यूवक ये कोई मामली लड़का नहीं है देश के सबसे प्रतिष्ठित इंजिनिरिंग संस्थान IIG से पास इंजिनियर है देश की नामचीन कंपनियों में शक्स ने नौकरी की है ऐसा लड़का एक लंबा तलवार जैसा घातक हतियार लेकर मंदिर की सुरक्षा में लगे सुरक्षा कर्मियों पर तूट पड़ता है सब हैरान है ऐसा क्यूँ आरोपी के घर वाले उसे दिमागी रूप से बीमार बताते है जबकि पुलिस को जाच में पता चलता है कि आरोपी मुर्टजा अबासी यूट्यूब देखकर दिमागी तौर पर हिंसक हो चुका था वो जाकिर नायक को सुनता था अब लोग सवाल पूछ रहे हैं कि ये पागलपन है या आतंकी बिमारी है आश्रक संबादा था अर्विन्दोजा इस केस में एक एहम सुराग खोच कर लाए है चार मिनिट का विडियो है इसे आईस आईस इंडिया नाम की एक संस्था ने जारी किया है योगी आदित तिनात के खिलाब साज़श वाले हमले में ये विडियो निरनायक सुराग साबित हो सकता है आज तक की एक्स्क्लूसिव इंवेस्टिगेशन देखे चार मिनिट के इस वीडियो में भारत के खिलाब आतंकी मनसूबों का ऐलान है ये वीडियो इंटरनेट से चलने वाले टेलिग्राम नाम के सोशल मीडिया एप पर जारी किया गया है मेरे मुसल्मान भाईयों और विलायते हिंग में बसने वाले मुझाहिज से पाईयों अमत मुहम्मद सलुल्लाहु अल्यूशल में इसा खेज उमत है जिसका एक से पर सालाल कतल हो जाता है तो उसकी जगा दूसरा ले लेता है बलके जहाद और मुझाहिदे में इस आतंग की वीडियों में यूपी के गोरकनाग मंदिर में हुए हमने की साजिश के मास्टर माइंड के सुराग है ये एक संयोग से ज्यादा है कि टेलीग्राम में आईयस आईयस के एक चैनल पर एक वीडियो जारी करके दावा किया जाता है कि भारत में IS-IS के चार स्लीपर सिल एक्टिव है वीडियो की भासा किसी भी इंसान को भड़काने वाली है वीडियो में जिस किस्म के हथियार दिखाये जा रहे है वो देशी किस्म के गणा से और देशी कट्टे है हत्यार देशी और जुबान ऐसी कि किसी मासूम इनसान को भी लोन वुल्फ बनने की ओर आगे बढ़ा दे लोन वुल्फ यानि ऐसा हमलावर जो अकेले किसी भी चीज से हमला करता अब आप तीन अप्रेल 2022 को उत्तर प्रदेश के गोरकपुर में गोरकनात मंदिर के बाहर हुए हमले को याद कीजिए एक लड़का हाथ में गडासा लेकर आता है पियसी के जवानों पर हमला करता है और मंदिर के अंदर दाखिल होने की कोशिश करता है अब हम आप यूपी के गोरकनात मंदिर में हुए हमले की तस्वीर दिखाते हैं सबसे पहले सीची टीवी कैमरे में खायद हमले की तस्वीर देखिए हमला वर चौरा है पर दो सिपाईयों को खायल करके मंदिर के और जाने वाली सलक पर भागता है हम अब आप वीडियो में दिखाये गए हथियार को देखिए और गोरकनात हमले में इस्ते मला हथियार को तो आप पाएंगे कि एक डेशी हतियार से एक इंसान घातक हमला कर सकता है हतियार एक है लेकिन इरादे क्या है इसके बारे में पुलिस को सुनना चाहिए पी एसी के जवान जो ड्यूटी पे मौजूद थे उस पर ये व्यक्ति आकस्मिक रूप से जानलेवा हमला करता है। इस परकरन से कोई भी एंगिल को रूल आउट नहीं किया जा सकता है। अथानी हद्यारों की मदद से लोन वुल्फ अटैक की बड़ी साजिश्च कर रहे हैं। ऐसे हमलों से जानमान का नुकसान कम होता है लेकिन आम आदमी में एक दूसरे के प्रतिशंका ज्यादा बढ़ती है। आपके बगल में चल रहा सक्स कब हमला वर हो जाए इसका पता आपको भी नहीं चलता। ऐसी भावना देश के समाजिक तानेबाने को किसी बम से ज़्यादा नुकसान पहुचाती है। पुलिस को अब इस वीडियो की रोश्णी में भी पूरे मामले की जाच करनी चाहिए ताकि अगर हमले के पीछे कोई बड़ी साजिश हो तो देश को या सीयम योगी आदितनात को कोई खत्रा हो तो उसे रोका जा सके। गोरकनात मंदिर के सुरक्षा कर्मियों पर हमले के आतंकी कनेक्शन में ये साफ हुआ है। ये पूरा मॉड्यूल ISIS और ISI से कनेक्शन के ओर इशारा कर रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमाद मुर्तजा अबबासी के इस कदम के पीछे साजिश ISIS या ISI की रची गई हो। कैमरा पर संडोहित के साफ संदोश्कमार आज तक। मुर्तजा का बायो डेटा ऐसा है कि जांच एजेंसियों का माथा गूम गया है। दरसल मुर्तजा की पहचान सिर्फ यही नहीं है कि वो पढ़ा लिखा है। पेशे से इंजिनियर है बलकि IIT जैसे देश के सबसे प्रतिष्टित संस्थान से पास आउट है। यानि मुर्तजा का प्रोफाइल सामान्य नहीं है। सवाल यही है कि अगर मुर्तजा आतंकी साज़श में शामिल है तो उसके जैसे पढ़े लिखे इंजिनियर का ब्रेनवाश कैसे किया गया। कौन है जिसने मुर्तजा जैसे केमिकल इंजिनियर को कट्टर पंथ का इंजिनियर बना दिया। अब जाँच एजिन्सिया मुर्तजा के आतंकी संगठन गजवातुल हिंद से कनेक्शन को खंगाल रही है। मुर्तजा के नेपाल ट्रिप से आतंकी साज़श को डिकोड करने में जुट गई है। पेशे से इंजिनियर मुर्तजा पर लगे आरो और पूछताथ में सामने आए डीटेल देश के लिए किसी बड़े ख़त्रे से कम नहीं। सोचिए जिन हुनहार हाथों में देश का भविश्य हो वही हाथ आतंक के हथ्यार बनकर अपने ही मुल्क के खिलाफ शर्यंदर का हिस्सा बनने को तैयार हो गए। क्या आयाइटी से एंजिनिरिंग के डिगरी हासिल कर चुका एहमद मुर्तजा बड़ी कॉंस्पिरेसी वाले टेरर प्लॉट का एक छोटा सा महरा है। किस बार का डर था तुम तुम कुछ है क्या प्रॉब्म है। क्या प्रॉट कर लिए प्रॉट कर दो ने किस बार की बार के रहे थे हैं। गोरटनात मंदिर कान्ड की शुरुवाती जाच में मुर्तजा ने जो राज उगले और उसके लैप्टॉप और मुबायल में मिले सभूतों ने जाच एजेंसियों के होश उडा दिये मुर्तजा के लैपटॉप ने उगला वीडियो सभू मुबाइल से खुलेगा गॉड़ फादर का राज मुर्तजा की टेरर कुंडली में क्या क्या है दरसल लैपटॉप से जो सुराख हाथ लगे हैं वो साफ इशारा कर रहे हैं कि एहमद मुर्तजा बेहत खतरनाक मनसूबों के साथ आतंक की रहा पर चल पड़ा था मकसद था फिदाईन बनकर आतंक की हमले को अंजाम देना दरसल मुर्तजा से पूछताक बेचला कि वो काफी रडिकलाइज है भले ही तालीम केमिकल एंजिनिरिंग की लिए वेकर उसके दिमाग में कटर पंथी सोच का लोचा चल रहा था लैपटॉप को खंगालने से पता चला कि मुर्तजा लंबे अर्से से विवादत इसलामिक स्पीकर जाकिर नाइक के वीडियोज को सुन और देख रहा था चोकाने वाली बात ये कि मुर्तजा के लैपटॉप में भड़काओ मौलानाओं के तमाम वीडियोज मिले हैं और तो और मुर्तजा ओनलाइन मौजूद तमाम ऐसे कट्रपंतियों से प्रभावित है जो नौजवानों का ब्रेन वॉश्टर आतंकी बनाने का काम कर रहे हैं पुलिस रिमांट के दौरान हुई पूछताश में मुर्तजा ने क्या राज उगला है तुम्हारा नाम क्या है? मुर्तजा अहमद अबासी, अल्ला का बंदा तुम्हारे पिता क्या काम करते हैं? अब्बू रिटायर हो चुके हैं और मैं उनके साथ रहता हूँ तुम कितना पढ़े लिखे हो? I am chemical engineer तुमने अर्बी और उर्दू कहां से सीखी? मुझे अल्ला की राह में जान देने का मन कर रहा था तुमने सिपाहियों पर हमला क्यों किया? मुझे देखकर वो लोग घुर रहे थे, जिस पर गुस्सा आ गया फिर मन में अल्ला के लिए जान देने का मन हो गया अब जाच टीम मुर्तजा के नेपाल से लेकर मुमबई कनेक्शन को खंगाल रही है जाच टीम महराश्ट से लेकर गुझरात में मौझूद है तो वहीं महराच गंज में मुर्तजा के दो मददगारों को हिरासत में लिया जा चुका है जहां भी इस मामले के इन्वेस्टिकेशन की आफशक्ता होगी तो वहां जो हमें वाली टीम जाएगी और जा भी चुकी है तो ऐसे में काफी जगे कारवाई की जा रही है जैसे ही कुछ प्रक्रति होगी तो हम आपको जरू बताएं यूपी एटियस को एहमद मुर्तजा अबबासी के पास से कई बैंक्स के एटियम भी बिले हैं जिनके ट्रांजेक्शन की डीटेल खंगाली जा रही है जाज टीम के टॉप सोर्सिस से पता चला है कि मुर्तजा खतरनात मनसूबे के साथ गोरखनात मंदिर के गेट पर पहुँचा था एटियस को शक है कि गेट पर तैनात सुरक्षा कर्मियों पर धारदार हत्यार से हमला करने के बाद मुर्तजा उनका हत्यार छीन लेता मकसद था चीने गए हत्यार से ही मंदिर में मौजूद बेगुनाहों का कतल याँ यूपी एटियस की टीम मुर्तजा के गजवतुल उलहिंद कनेक्शन की दिशा में भी जाज आगे बढ़ा रही है वेरसल बीते साल लखनव में पकड़ा गया मिनहाज भी अहमद मुर्तजा अब्बासी की तरहा अकेले ही मिदाईन हमले की तयारी कर रहा था और उसका हैंडलर पाकिस्तान में बैट कर उसे हमले की सीख दे रहा था यूपी एटीएस को आशंका है कि कहीं मिनहाज और मुर्तजा अब्बासी का एक ही हैंडलर तो नहीं या फिर दोनू एक ही मॉड्यूल के लिए काम तो नहीं कर रहे थे सवाल कई हैं लेकिन जवाब मिलने अभी बाकी है संतो शर्मा लखनव आज तक अब तक आपने देखा कि गोरकनात मंदर पर हमले के आरोपी मुर्तजा के कनेक्शन आयस आयस से जुड़े हैं देश के दुश्मन और भगोड़े जाकिर नाइक से जुड़ रहे हैं लेकिन अब आपको दिखाते हैं मुर्तजा अब्बासी की इंसाइट स्टोरी आज तक ने मुर्तजा के पिता मुनीर अब्बासी से बात की बहुत आपा कर रहे हैं कि उनका बेटा मांसिक रूप से बीमार है उसने जान देने के लिए गोरकनात मंदर में हमला किया मुर्तजा अब्बासी की इंसाइट स्टोरी देखिए आई आई टी इंजीनियर से गोरकपूर मंदिर तक मुर्तजा का पूरा सच मुर्तजा अब्बासी के पिता बेटे को लेकर कौम सा खुलासा कर रहे आज की तारीख में हर कोई उस मुर्तजा अब्बासी का सच जानना चाहता है जो सीम योगी आदितिनाथ के ग्रिख शेत्र गोरकपूर के गोरकनाथ मंदिर में हमला करने पहुँच गया अब मुर्तजा अब्बासी के तार आई एस इस इंडिया से लेकर जाकिर नाइक तक जोड़े जा रहे है लेकिन आज तक ने ये जानने की कोशिश की क्या कि मुर्तजा का माइंड वाश किस ने किया हमने मुर्तजा अब्बासी के पिता मुनीर अब्बासी से सीधे बात की उन्होंने जो बताया उसने स्टोरी को उलजा दिया उसका मानसिक जो है स्टिती सही नहीं थी बच्पन सही है और वो 2018 में जाकर कि वो उसने गंभी रूप ले लिया उसको हल्यूसिनेशन हुआ 2018 अपरायल में और वहां लोकल जामनगर में इलाज हुआ कंपनी ने उसको उन्फिट किया यह आदमी नहीं है सही है आप इलाज कर आओ जामनगर में इलाज किया हुआ दस बीस दिन तो वहां भी नहीं हुआ और वहां डाक्टर घवरा गया इनके रह दर रूप देखके बंबई उसने रफर किया तीन-चार मिना इनका वहां रहा है पिर यह वहां टेस्ट हुआ फिटनेस वगरा है इन्होंने पास कर लिया यह उन्होंने लिनियन्टी शोग किया भराल फिर जोईन किया फिर वह रही है कम रिगुलर नहीं थे महीने दो दो तिन-तिन मैंने जी है साइकरेटरी से नहीं चलेगा तो जो टॉप डॉक्टर थे नियूरलाजिस्ट हाँ उनके हाँ यह ट्रीट्मेंट इनका चला गोरकनात मंदिर में हमले के आरोपी मुर्तजा के पिता मुनीर हमें कुछ डॉक्टर रिपोर्ट्स और इलाज के पर्चे दिखाते हैं वो बताते हैं कि उन्होंने एहमदाबाद के टॉप नियूरलोजिस्ट डॉक्टर सुधीर शा से उनका इलाज कराया मुर्तजा के पिता ये भी बताते हैं कि 25 साल के बाद उनकी बाइपोलर डिसॉर्डर की बिमारी ने रौध दुरूबधारन कर लिया मुर्तजा के पिता बताते हैं कि वो उनके बैट्रूम में ही सोता था अकेली नहीं रह सकता था लेकिन जब हमने मुंबई कनेक्शन पर उनसे पोच्टाच की तुन्होंने बताया कि मुंबई मुर्तजा नहीं बलकि अपने फ्लैट के सिलसले में वो मुंबई गये थे हम आपको बता दें कि मुर्तजाने 2015 में आई टी बॉंबई से केमिकल इंजिनियरिंगी थी उसके बाद से दो कमपनियों में नौकरी भी की जबकि मुर्तजा के पिता भी एक कमपनी में इंजिनियर रह चुके हैं और रिटायर्मेंट के बाद से गोरखपूर में रह रहे हैं मुर्तजा के पिता कहते हैं कि उसमें बचपन से सुसाइट टेंडेंसी थी वो जान देने के लिए गोरकनात मंदिर गया था सूत्रों का दावा है कि मुर्तजा के पास से एक बैग में अर्भी भाषा की मजभी कितावे मिली है और गोरकनात मंदिर का नक्षा भी था साथ ही उसके पास से लैप टॉप में भी कई संदिक दिगती विजियों के सुराग मिले है पुलिस जो कह रही है कि कुछ टेरिस्टों के और्गनाजीशन के संपर्क में था और इसके पास जो लैप टॉप मिला है वो एपिल का लैप टॉप है वो इसका अपना है कि कहां से आया या आप जो कह रहे हैं सच में हमें दिन लगता है पुलिस ऐसा कह सकती है और इसके पास से कुछ चीज़ें ऐसे मिली हैं जो लग रहा है कि शाय जो रास्ता भटक गए थे जो ओनलाइन जो टेरिस्ट हैं उनके संपर्क में अइसा कुछ नहीं कोई अनलाइन हम लोगों को पता चलता है कोई बाप चाहेगा क्या कि उसके लड़का जो है यह तो फिर आप कुछ भी आप इमेजिन कर लीजिए कि भई पता है नहीं चला यह हमको ऐसा तुरी था वो कहां लैप्टाप हाथ नहीं लगाता था महीनों छूता नहीं था लैप्टाप उज़क्त खराब हो जाती थी ATS का मानना है कि मुर्तजा को किसी आतंकी संगठन ने मोहरा बनाया है किसी बड़ी आतंकी घतना को अंजाम देने के लिए ये रिहलसल किया गया है आरोप ये भी है कि मुर्तजा मुंबई और नेपाल के कई संदिग्द लोगों से चैटिंग करता था उसके नेपाल मुंबई कनेक्शन को खंगालने के लिए यूपी ATS की टीम काम कर रही है संतोश शर्मा गुरकपुर आज तक अब तक पूछताच के दौरान मुर्तजा ने जो उगला है उसके लापटॉप और मोबाईल से जो डीटेल्स बाहर आई है उससे एक बात शीशे की तरह साफ है मुर्तजा के दिमाग को नफरती टेप से हाईजाक किया गया वही नफरती टेप जिसका डिरेक्टर और प्रोडियूसर कोई और नहीं बलकि जाकिर नाइक है अगर आप माशरे को सुदानने के लिए जिद्दो जयत कर रहे उसे कहते है जियाद अगर आप सेल्फ डिफेंस में लड़ रहे है उसे कहते है जियाद अगर आप ऑपरेशन के खिलाब जगडा कर रहे है उसे कहते है जियाद जिहाद के मानी हैं जिद्व जहद करना है मुर्दजा अबासी के जहन में आतंकी जिहाद का मवाथ डालने वाला कोई और नहीं बलकि देश का दुश्मन साकिर नाइक है गलोरियस कुरान is the last and final revelation of Allah सुभानाव टाला वही जाकिर नाइक जो देश का भगोड़ा है जो देश के खिलाफ नफरती टेप का हेड मास्टर है जो अपनी कटर और जिहादी सोच के लिए दुनिया भर में बदनाम है आपके पास चार मेने का वक्त है आप सुदर जाओ वन्ना इलान जंग और जंग के मैदान में अल्ला सुभानाव टाला फरमाते है और मुसल्मानों से कहते है जब भी दुश्मन जब भी काफिर मैदान जंग में आएं तो जहां भी आप काफिरों को पाओ वहां उनका कतल करो यह आयत मैदान जंग में हैं गोरखपुर में मुर्टजा के हमले की जाथ शुरू हुई तो एक सिरा फिर देश के भगोडे जाकिर नाइक से जुड़ गया वजह है मुर्टजा के लेप्टॉप और मोबाइल की गवाही मुर्टजा ने तालीम देश के सबसे प्रतिष्टित एंजिनिरिंग कॉलिज से ली केमिकल इंजिनर बना आयाइटी से उम्मीद एंजिनिरिंग के दुनिया में बड़ा नाम कमाने की थी लेकिन शुरुवाती जाँच में पता चला है कि मुर्टजा के दिमाग को अपने जिहादी जहर से जाकिर नाइक ने कटर बना दिया जिसे आप इंटरनेट पर एक क्लिक से मौजूद जाकिर नाइक के भड़काउटेप से समच सकते हैं खुद को धन प्रचारक बताने वाला जाकिर नाइक दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है कई नौजवान आतन की हमलों को अंजाम देने वाले इसी चेहरे के नफरती टेप को सुनकर फिदाईन बन गए नौजवानों का ब्रेन वाश करने में जाकिर नाइक का कोई सानी नहीं आपके पास चार मेने का वक्त है आप सुदर जाओ वन्ना इलान जंग और जंग के मैदान में थुझयान, नौजभाता, और मुस्लमनों से कहते हैं जब भी दुश्मन, जब भी काफिर, मैदान जंग में आएं तो जहां भी आप काफिरों को पाऊ, वहां उनका कतल करो यह आयत मैदान जंग में हैं जाकिर नाइक ना तो उसामा बिन लादेन को आतंकी मानता है और ना ही फिदाईन हमलों को गलत मानता है उसामा बिन लादेन एक देशत गर्धाई के नहीं तो मैंने उससे कहा मैं उसामा बिन लादेन को नहीं जानता हूँ ना में मेरा दोस्ते ना मेरा दुश्मन है ना मैंने उसके उपर तैकिक किये लेकिन आप समझते अगर मैं रिप्लाइ दूँ बीबीसी और सीनन को सुनके जवाब दूँगा तो मैं पस कोई दोराई नहीं बट कहने पड़ेंगा उदेशत गर दे लेकिन कुरान मुझे इसकी इजादत नहीं देता अपने जलसे और तक्रीरों में जाकर नौजवानों को भलकाता है धर्म का हवाला देकर जिहाद और कतले आम को जायज बताता है अभर जोराई पर ब्लुश को प्रेंगा there and if they really cause a damage to the opponent as a last resort with guidance from a scholar who has not that one individual person gets up in the net and says okay fine i'll go out so with guidance of the quran and sunnah as a last resort it can be used कल कोई और था आज मुर्तजा है सोचिए किस तरह मलेशिया में छिफ कर बैठा जाकिर नाइक भारत में अशांती पहलाने की कोशिश कर रहा है कई चीजों का जो है इसमें खुलासा करेंगे उसके जो लैपटाप और जो उसके मुबाइल फोन से उन पर हम लोग जाच परताल कर रहे हैं और इस पर बहुत जल्दी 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 चीजें जो है समझ में सामने आगे दरसल सोशल मीडिया और वाटसेफ की टूल किट के जरिये जाकिर नाईक का भड़काऊ टेप एक नौजवान से दूसरे नौजवान तर आसानी से पहुँच रहा है और जाकिर की जहरवानी देश के नौजवानों को गुमरह कर आतन की रहा पर लगातार ठकेल रही है आज तक प्यूरो सिंग के निकलने वाले खून से नहाने के शौकीन अब सवाल ये है कि पुतिन इस खूनी स्नान के पीछे का सच क्या है तो जानने के लिए ये चौकाने वाली रिपोर्ट देखे प्यूरो प्यूल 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 व्यूल आज कल खून से क्यों नहाते हैं रूस के रास्ट्रपती पुतिन पुतिन के रक्तस्नान का रहस से आज खुलेगा युक्रेइन में नरसंधार और पुतिन के रक्तस्नान का कोई कनेक्शन है पुतिन की खुन से नहाने वाली रिपोर्ट से दुन्या क्यों है रक्तस्नान से पुतिन को कौन सी शक्ती मिलती है अगर कोई दुन्या में ये दावा करता है कि वो पुतिन को समझता है और जानता है तो शायर ये सबसे बड़ा धोखा है क्योंकि पुतिन उस रहस्य का नाम है उस जिसके बारे में जितना जानना चाहो रहस्य उतना ही गैरा होता चला जाता है आपने पुतिन का रहस्य मैं महल देखा होगा आपने पुतिन के सुरक्षा कवक्ष के बारे में सुना होगा आपने पुतिन के विश्कन्याओं के बारे में सुना होगा लेकिन अब हम पुतिन के जिस रहस्य से परदा उठाने जा रहे हैं वो वाकई पुतिन का गहरा राज है और अब तक पुतिन के बारे में जितनी भी रहस्चे मईए बाते सामने आई उनमें भी सबसे रहस्चे मईए है पुतिन का ये सच खुन से स्नान करते हैं रूस के रास्ट्र पती ब्लादिमेर पुतिन हिरन के सिंग से निकले खून से इसनान करते हैं पुतिन हिरन के सिंग से निकलने वाले खून में ऐसा क्या होता है पुतिन को खून से इसनान करने पर आखिर क्या मिलता है पुतिन के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने यूकरेन पर हमला ऐसे समय किया जब वो गंभीर स्वास्ति समस्याओं से चूज रहे हैं जिसे उन्होंने रूस के लोगों से छिपा कर रखा है रूस में प्रतिबंदित और विदेशों में काम करने वाले प्रॉकित पीडिया की एक नई रिपोर्ट में पुतिन के बारे में कई चौकाने वाले दावे किये गए हैं जिसमें कहा गया है प्रॉकित एरणों के सींग से निकलने वाले फूँ यानी अर्ग से इसनान करते हैं ऐसे में हर किसी का चौकना लाजमी था दुनिया के बड़े बड़े रिसर्च स्कॉलर इस बात की खोज में लग गए हैं रिपोर्ट में ये भी कहा गया है रिपोर्टे स्वास्थ को लेकर काफी मुश्किल दौर्ट से गुजरे हैं रूसी राश्च्रपती के हिरण के सींग का खून इस्तेमाल करने से एंटलर बा रूस में बेमस हो गया है कादियोवैस्कुलर सिस्टम और इस स्किन को फिर से जीवित करता है ऐसा कहा जाता है कि हिरण के सींग के खून से इसनान करने पर शारी रिक्तात बड़ती है रूस यूक्रेन युद्ध के चलते पुतिन अपने स्वास्त को लेकर कुछ ज्यादा ही अलर्ट रहते हैं इसी रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन मॉस्को के सेंट्रल क्लिनिकल अस्पताल में डॉक्टर्स के साथ यात्राएं करते हैं डॉक्टरो के स्टीम कैंसर विशेशक्ट एवनेगी सेलिवानोफ शामिल है बता दें कि सेलिवानोफ ते 35 बार पुतिन के साथ विमान यात्रा की है रूस यूक्रेन की जंग को 31 दिन हो चुके हैं और अब जिस तरह से यूक्रेन की राजदानी कीव से 46 किलोमेटर दूर बूचा में तस्वीरे सामने आई हैं उन्हें देखकर कोई पुतिन को बेगुनाहों का खून बहाने वाला कह रहा है तो कोई पुतिन को कसाई बता रहा है तो कोई पुतिन को युद अपरादी करार दे रहा बूचा में चार सो लाशे मिली है और तो और बूचा में रूसी सेना के बनाए हुए टॉर्चर चैंबर भी मिल रहे हैं और इन चैंबरों में लाशों के बन्दे हान और पूर्टा के सबूत साब देखे जाते हैं पूरी दुनिया के एक सो पंचानवे देश इस वक्त युउक्रेन के बूचा शेहर की भायानक तस्वीरों की चर्चा तर रहे हैं रूसी सेना के भहन कर हमलों के बार कबरिस्तान में बदल चुके बूचा शेहर को देखकर यूक्रेनी रास्ट पत चिलन्स की भी रो रहे हैं यह भी कह सकता हूं कि यह नरसंगहार से कही जादा है हम आपको बता दे टर्की में शांतिवार्ता से पहले रूसी राश्चुपती पुतिन ने जलन्स की के लिए कहा था चाओ उनसे कह दो मैं उन्हें परपाव करतेंगा वैसे भी पुतिन के बारे में कहा जाता है कि एक बार जो पुतिन ने कमिटमेंट कर दी फिर वो किसी की भी नहीं सुनके अब एक तरफ तो पूचा में हुए नरसंगहार को लेकर वो दुन्या में चर्चा का विशे बने हुए हैं और दूसरी और रख्तस्नाग को लेकर पुतिन आखिटे क्या उनके दिमाग में चलके रहा हैं उनके दिमाग को पढ़ने के लिए अमेरिका से लेकर यूरोप के तमाम विशे शक्ते माथा खपा रहे हैं लेकिन पुतिन को देखकर ऐसा लगता है कि पुतिन को समझने मुश्किली नहीं नामुम्किन है पूचा से गोरो सावन के साथ आस तद्द्बिर हो पुतिन की परसनल लाइफ दुनिया के लिए किसी बंद किताब की तरह है पूचा सबन्द किताब जिसके हर पन्य मीरे सेसे जुरी कहानी दर्ज है आपने एक कहानी देखी अब आपको हम पूतिन के सबसे बड़े दुश्मन ज्यलैस्की से जुरी कहानी दिखाते हैं आखिर एक छोटे से मुल्क के राश्रोपती जिलेंस की कैसे पूतिन के सामने पहाड बनकर खड़े हैं क्यों यूक्रेंडर करने की बजाए रूस से लड़ रहा है एक के बादे पूतिन के घातक यूक्रेंड में अरेस्ट हो रहे हैं झाल वार के अरेस्ट रहे हैं पुतिन के टैक रूस को ही उद्ध हराएंगे पुतिन के घा तक उक्रेन में अरेस्ट एसा कैसे हुआ? क्यों हुआ? ये आप युद्ध भूमी की तस्वीरों से समझिए पहले यूक्रेन के सैनिक रूसी सेना के हथ्यारों को तबाह कर रहे थी लेकिन अब रणनीती बदल गई है टैंक हो, तोप हो, एयर डिफेंस सिस्टम हो यूक्रेन की सेना उसे तबाह नहीं, बलकि अपने कबजे में सही सलामत ले रही है मकसद है रूसी सेना के हाइचेक हथ्यारों की तकनीक को समझना ताकि भविश्य में इसका तोड निकाला जा सके रूस के टॉप टैंक का सीक्रिट, अमेरिका करेगा डिकोड रूस के रॉकिट लाउंचर की तकनीक का खेल खुल गया रूस के एर डिफेंस सिस्टम की टाकत का राज भुला अमेरिका और नाटो को मिल गई बारूदी संजीवनी ये हथ्यार हर्मोबैरिक प्लेमोट भोवर रॉकेट टी ओ एस वन बाल्टीनो युद्धुभुमी में रूस की शान और दुश्मनों का काल इसे सबसे घातक गयर परमानू हथ्यार माना जाता है ये इतना शक्तिशाली है कि पलक जबकते दुश्मनों का खेल खात्म खारकीव में रूसी सेना ने इसी हथ्यार के दम पर कहर बर पाया लेकिन अब यही विनाशकारी हथ्यार युक्रेन के हाथ लग गया है सही सुना आपने युद्धुभुमी में रूस का विनाशकारी हथ्यार दुश्मनों के हाथ लग चुका है इसका मतलब है कि अब पुतिन के इस हथ्यार में इस्तेमाल हुई तक्नीक के बारे में पूरी दुनिया को पता चल जाएगा एक वाक्य में समझें तो घर का भेदी ही लंका डहाएगा दरसल ये टैंक माउंटेड फ्यूल एर एक्स्प्लोजिव है हर वहिकल में 24 बैरल रॉकिट लॉंचर होते हैं इससे प्रेशर वेव निकलती है जो दुश्मनों के फेपलों को नस्ट कर सकती है वहीं ये है रूस का दूसरा खातक हत्यार पैंटसिर S1 यानी मिसाइल डिफेंस सिस्टम युद्ध के मैदान में रूसी सेना पर यूक्रेन हवाई हमले कर रहा है हवाई हमलों में पुतिन की सेना को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है ऐसे ही हमलों का रक्षा का वच है पैंटसिर S1 एर डिफेंस सिस्टम रूसी सेना जैसे जैसे यूकरेन के अंदर दाखिल हुई इसी हत्यार से दुश्मनों के हमलों को दाकाम कर दिया लेकिन यूकरेन ने पलटवार किया ना सिर्फ रूस के इस हत्यार को कबजे में ले लिया बलकि खबर है कि जल्द इसे अमेरिका भीजा जाएगा ताकि इसकी तकनीक के बारे में पता लगाया जा सकी रूस की चिंता सिर्फ युद्ध भूमी में यूकरेन के हाथ लग रहे उनके हत्यार तक सीमित तही है एक और मोर्चे पर यूकरेन ने रूस के लिए कदम कदम पर मृत्यू का जाल बिचा रखा है देखे यहां कदम कदम पर मृत्यू का जाल एक गलत कदम यानि साक्षाद मृत्यू जंग के मैदान में जमीन के नीचे और उपर दोनों तरफ बारूदी खत्रा बड़ा है अब हम बॉर्डर के आगे हैं जहां पर रियल असॉल्ट हो रहा है देखे स्कूल वहां पर एकदम डिस्ट्रॉई कर दिया है यहां पर जो इनके वेहिकल्स हैं वो भी डिस्ट्रॉई कर दिये हैं माइन देखे यहां पर पड़ा हुआ है यह यह तो अपोजिंग फॉसस के टैक्टिक्स थे कि माइन बिचा के जाए जब जब पीछे हटते हैं या फिर इनके अपने हैं जो यह बिचाते हैं कर देता है वो फॉर्स और अगर फिर वापस पुछ बैक होता है तो आगे वाला फॉर्स माइन करके ही जगा को छोड़ता है ताकि ज्यादा से ज्यादा डामेज हो सके जो फॉर्स ऑक्युपाई कर रहा है उस फॉर्स पर ये वीडियो रूसी सेना ने जारी किया है दावा ये है कि उक्रेन की सेना ने लैंड माइन बिचा रखी है रूसी सेना की राहा में लैंड माइन सबसे बड़ा रोडा है सलक्स लेकर मैदानों में रूसी सेना इन दिनों लैंड माइन तलाश कर रही है क्योंकि एक गलत कदम बहुत भारी पड़ सकता है खबरों के मताबिक लैंड माइन की वजह से रूसी सेना को अपने कई टैंक, तोब और सैनिकों को खोना पड़ा है लिहाजा अब रूसी सेना पूरे मूवमेंट से पहले लैंड माइन को कुछ यू खोज रही है और फिर उसे निश्क्रिय किया जाता है मृत्यू की यही डिब भी अब युद्ध भूमी में सबसे बड़ी चिंता का सबब बनी हुई है क्योंकि युद्ध खत्म होने के बाद भी यही लैंड माइन अपना खहर बरपाती रहेंगी आज तक भी रो